ऑल इंडिया रेडियो के श्रीनगर, जम्मू और लेह स्टेशनों से पेश होता है हफ्तावार program JK Bank Diary.
तज़किराए रोज़ शब और फ़िक्र ज़िंदगी। JK Bank Diary JK Bank Diary JK Bank Diary JK Bank Diary.
मेरी उलझने भी सुलझ गईं।
हुई हल सभी मेरी मुश्किलें,
तेरा साथ जब से मिला मुझे।
मेरी जम गई सभी महफिलें।
27 फरवरी इतवार और जम्मू कश्मीर बैंक का वीकली ब्रॉडकास्ट JK Bank Diary का नित नया शुमारा लेकर हम हाजिर।
आपकी माली ज़रूरियात को पूरा करने की जुस्तजू लिए J&K Bank अपने तमाम अजीज सामईन को पेश करता है प्यार भरा सलाम,
दुआओं भरा आदाब
मोहब्बत भरा सत श्री अकाल।
और खुशियों भरा जूले।
अजीज दोस्तों, हम सब पर यह जिम्मेदारी आयद होती है कि हम अपना और अपनों का ख्याल रखें। जैसे JK Bank आपके माली मामलात में आपका ख्याल रखता है, वैसे ही हम सबको सेहत के बारे में संजीदगी से जिम्मेदाराना रोल अदा करने की ज़रूरत है। कोविड 19 का खतरा अभी टला नहीं है, इसलिए आप सभी से इस्तदा है कि आप कोविड 19 प्रोटोकॉल पर किसी लापरवाही के बगैर अमल करें, फेस मास्क पहने रखें, मुनासिब समाजी दूरी बरकरार रखें, हाथ और मुंह बाकायदगी से धोते रहें और वैक्सीन लगाएं। कोविड को मजीद फैलने से रोकने के लिए कोविड मुनासिब बर्ताव के इन अहम उसूलों पर अमल दरामद लाजमी है।
सामीन, गुज़िश्ता दिनों आपके अपने बैंक J&K Bank को मुसलसल दो अहम अवार्ड से नवाजा गया। Ministry of Micro Small and Medium Enterprises Government of India की बेरोजगार नौजवानों के लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट एवेन्यूज पैदा करने की गर्ज से तश्कील दी गई फ्लैगशिप स्कीम PMEGP यानी Prime Minister's Employment Generation Programme को अमली जामा पहनाने के लिए जम्मू कश्मीर बैंक की बेहतरीन कारकर्दगी को सराहते और रिकग्नाइज करते हुए Khadi India Award 2020-2021 से नवाजा गया।
इस हवाले से पंचकुला हरियाणा में मुनअकिदा तकरीब में chairman Khadi and Village Industries Commission Vinay Kumar Saxena ने जोनल लेवल PMEGP मीटिंग में माली साल 2020-21 के दौरान North India रीजन कैटेगरी में J&K Bank को टॉप परफॉर्मेंस अवार्ड से नवाजा। बैंक की जानिब से जोनल हेड दिल्ली कीर्ति शर्मा ने ये खसूसी एजाज़ हासिल किया।
इससे पहले मुंबई में मुनअकिदा एक और तकरीब में J&K Bank को PMEGP स्कीम की अमलावरी के लिए माली साल 2020-21 की कारकर्दगी पर पैन इंडिया परफॉर्मेंस कैटेगरी में चौथी पोजीशन हासिल करने पर अवार्ड से नवाजा गया।
J&K Bank की जानिब से जोनल हेड मुंबई राजेश मल्ला टिक्कू ने Khadi and Village Industries Commission के जेर एहतमाम PMEGP स्कीम के निफाज के लिए बैंकर्स रिव्यू मीटिंग के दौरान ये अवार्ड हासिल किया।
इन अवार्ड्स पर तबसरा करते हुए J and K bank MD and CEO Baldev Prakash ने इत्मीनान का इजहार करते हुए बैंक के मुलाजमीन की अनथक मेहनत और कोशिशों की तारीफ की।
उन्होंने कहा कि इन एजाज़ात की रू से J&K Bank का PMEGP स्कीम के निफाज के लिए मुल्क के टॉप चार बैंक्स में शामिल होना हमारे इदारे का बहैसियत एक प्रीमियर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो हर वक्त socially inclusive and financially growing economy के हुसूल के लिए हमारे अज़्म को मुनासिब तौर पर तस्लीम करता है। उन्होंने मजीद कहा, गो कि ये अवार्ड्स हमारे लिए फ़ख्र की बात है, अलबत्ता ऐसे प्लेटफॉर्म से हमारी मेहनत को इस तरह तस्लीम करने से हमारे तमाम स्टेक होल्डर्स की एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ जाती हैं।
इस हवाले से J&K Bank के मुलाजमीन की सलाहियतों पर मुकम्मल एतमाद का इजहार करते हुए बलदेव प्रकाश ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि मुस्तकबिल में हम मिलकर मजीद बेहतर कारकर्दगी का मुजाहरा करेंगे और अपने स्टेक होल्डर्स को इस प्रीमियर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की हौसला अफजाई और इस पर फख्र महसूस करने के और मवाक़ा फराहम करते रहेंगे। डिजिटल इंडिया मुहिम की रू से डिजिटल पेमेंट सिस्टम का एक अहम रोल है। J&K Bank भी डिजिटल पेमेंट सिस्टम्स को अपने सारिफीन तक पहुंचाने में पेश पेश है।
Digital India program digital payments का एक लाजमी हिस्सा है ताकि मुल्क में एक जामे और मुअस्सर मईशत कायम हो।
ये बात काफ़ी अहम है कि डिजिटल पेमेंट्स के तरीकों से कोविड 19 वबा के दौरान मुनासिब समाजी दूरी यकीनी बरकरार रखने में काफ़ी मदद मिली है। डिजिटल पेमेंट्स लेन देन का साफ शफाफ माहौल बनाने में एक अच्छा कदम है।
जम्मू कश्मीर बैंक ने अपने सारिफीन के लिए कई तरह की डिजिटल पेमेंट सिस्टम्स मुहैया रखी हैं, जिनमें M पे, UPI, QR code, internet banking, payment gateway solutions काबिल ज़िक्र हैं।
और दोस्तों, जहां बात हुई है इस नए डिजिटल प्लेटफॉर्म की, हम समझते हैं कि Safe Banking Advisory को आपके साथ शेयर किया जाए। ये आगही बहुत कारआमद है क्योंकि फ्रॉडस्टर्स धोखा देने के नए नए तरीके निकाल कर लोगों से उनकी जमा पूंजी लूटते हैं। फ्रॉडस्टर्स आम तौर पर जिन हरबों का इस्तेमाल कर सकते हैं वो कुछ इस तरह से हैं।
फिशिंग, इसमें हैकर एक जेन्युइन वेबसाइट की तर्ज पर एक जाली वेबसाइट तैयार करके सारिफ को लूटने की कोशिश करता है, जिससे वो सारिफ के बैंक डिटेल्स या कार्ड डिटेल्स हासिल कर सकता है। इसलिए ध्यान रहे कि आप कभी भी किसी अनऑथराइज्ड लिंक पर क्लिक ना करें।
फेक प्रोडक्ट्स प्लेटफॉर्म, इसमें hackers online products platform create करते हैं जहां पर ग्राहक को सस्ती कीमत पर चीजें मुहैया करने के ऑफर मिलते हैं। इसलिए ऑनलाइन शॉपिंग करते वक्त ध्यान रखें कि आप शॉपिंग ऐप्स या जेन्युइन वेबसाइट के जरिए ही शॉपिंग कर रहे हैं।
विशिंग कॉल्स, इसमें हैकर अपने आप को सरकारी ऑफिशियल या बैंक या किसी कंपनी का एजेंट बनके आपसे आपकी जाती जानकारी मांग सकता है। याद रहे, बैंक आपसे आपकी निजी जानकारी ऑनलाइन कभी नहीं मांगता।
सिम स्वैप, इसमें हैकर आपके सिम का I M E I number मांगकर इसका डुप्लीकेट सिम बना देता है और आपकी रकम ऑनलाइन चुरा लेता है। इसलिए आप सिम का I M E I या इससे मुंसलिक कोई भी जानकारी किसी के साथ शेयर ना करें।
क्यू आर स्कैन, इसमें हैकर्स क्यू आर कोड स्कैन करा के आपके अकाउंट से पैसे लूट सकते हैं। इसलिए बराए करम आप किसी भी पेमेंट ऐप से अदायगी करने के वक्त या क्यू आर कोड स्कैन करने के वक्त खास ख्याल रखें।
Social media platforms. Social media platform की आसान और वसी रसाई फ्रॉडस्टर्स को चोरी के लिए जदीद और आसान मौका फराहम कर रही हैं। इसके ज़रिए भी आपको झांसे में लाकर आपको माली नुकसान पहुंचाया जा सकता है। इसके अलावा फ्रॉडस्टर्स आपको मेल के ज़रिए या फेसबुक पर आपकी आईडी बनाकर आपके दोस्तों से पैसे लेने के हरबे को इस्तेमाल कर सकते हैं।
लॉटरी स्कैम, इसमें ग्राहक को एक बड़ी रकम जीतने की लालच दी जाती है, इसलिए ऐसे ऑफर्स या लकी ड्रॉज को हमेशा अवॉइड करें। इसके अलावा ऑनलाइन नौकरी, फ्री लोन वगैरह जैसे ऑफर्स देके भी आपको धोखा दिया जा सकता है।
UPI frauds. Unified payments interface यानी यूपीआई एक ऐसा निज़ाम है जो मुतअद्दिद बैंक अकाउंट्स जो कि किसी भी पार्टिसिपेटिंग बैंक के अकाउंट्स हो सकते हैं को एक ही मोबाइल एप्लीकेशन में लिंक करता है। यूपीआई ऑनलाइन पेमेंट्स करने का एक आसान तरीका है जिसके तहत सारिफ एक मोबाइल ऐप की मदद से दो बैंक अकाउंट्स के दरमियान मोबाइल इंटरफेस का इस्तेमाल करते हुए फौरी तौर पर रकम ट्रांसफ़र कर सकता है। अगरचे ये इस्तेमाल करने में इंतहाई आसान है, लेकिन इसने साइबर अटैक्स का दायरा भी बढ़ा दिया है और कई डिजिटल सिक्योरिटी खदशात को जन्म दिया है। साइबर अटैक्स और फ्रॉड्स को रोकने के लिए यूपीआई ट्रांजैक्शन सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए एक महफूज एनक्रिप्शन फॉर्मेट का इस्तेमाल करती है। किसी भी तरह की यूपीआई फ्रॉड से अपने आप को बचाने के लिए इन बातों का खास ख्याल रखें। यूपीआई पिन सिर्फ अपने अकाउंट से पैसे डिडक्ट करने के लिए दर्ज करें। वाज़ेह रहे, रकम रिसीव करने के लिए यूपीआई पिन की ज़रूरत नहीं है। यूपीआई आईडी की तस्दीक करने पर रिसीवर का नाम चेक करें। तस्दीक के बगैर पेमेंट न करें। यूपीआई पिन सिर्फ ऐप के यूपीआई पिन पेज पर इस्तेमाल करें, कहीं और यूपीआई पिन इस्तेमाल या इसको शेयर ना करें। क्यूआर कोड सिर्फ पेमेंट करने के लिए स्कैन करें, पेमेंट रिसीव करने के लिए नहीं। इस हवाले से किसी भी किस्म की मदद यूपीआई ऐप पर यूपीआई हेल्प सेक्शन से हासिल करें, इंटरनेट या गैर तस्दीक शुदा चैनल से नहीं। साथ ही ये गुजारिश भी है कि अपना कार्ड नंबर, सीवीवी नंबर जो कि कार्ड के पीछे लिखा होता है, एटीएम, यूपीआई पिन या अकाउंट से मुतलिक कोई भी जानकारी किसी के साथ भी शेयर न करें। वाज़ेह रहे कि बाखबर रहने में ही आपका बचाव है।
सामीन, J&K Bank ने जनवरी 2022 में NPAs के लिए एक Special One Time Settlement Scheme यानी OTS 2021 का आगाज किया था। इस स्कीम को उन कारोबारियों की राहत के लिए बनाया गया था जिन्हें जम्मू कश्मीर में नामुसाइद हालात की वजह से अपने कारोबार में काफ़ी नुकसान उठाना पड़ा या उन्हें कारोबार बंद करना पड़ा और ये स्कीम 16 फरवरी 2022 तक लागू रखने का फैसला किया गया था।
दरियासना कोविड 19 वबा की तीसरी लहर के पेश नज़र हमारे काफ़ी सारे कस्टमर्स इस स्कीम का फ़ायदा नहीं उठा पाए। इस ज़िम्न में J&K Bank ने इस स्पेशल OTS स्कीम को 15 मार्च 2022 तक की तौसी देने का फैसला किया है। J&K Bank के वो तमाम कर्ज दहिंदगान जो इस स्कीम से कोविड 19 या किसी और वजह से अभी तक फ़ायदा नहीं उठा पाए, हमारी उनसे गुजारिश है कि वो मुकर्ररा मियाद से पहले पहले अपने मुतल्लिका बिजनेस यूनिट से राबता कायम करें और इस स्पेशल स्कीम का फ़ायदा उठाएं।
सामीन, नया कारोबार शुरू करने वाले अफराद, जिन्हें उर्फ़ आम में स्टार्टअप्स कहा जाता है, या पहले से एस्टैब्लिश्ड छोटे कारोबारियों को MSME कैटेगराइजेशन के ज़ुमरे में लाने के लिए हुकूमत हिंद ने इनके लिए Udyam registration लाजमी बना दिया है।
Udyam या MSME रजिस्ट्रेशन से MSME को एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर और रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इशू की जाती है, जिससे एक कारोबारी इदारे की सर्टिफाइड MSME यूनिट होने की तस्दीक होती है।
Udyam registration से MSMEs जिन मुराआत के अहल हो सकते हैं, उनमें टैक्स रिबेट, कैपिटल सब्सिडी और टैरिफ सब्सिडी शामिल है। Udyam registration से सरकारी टेंडर्स हासिल करने में मदद मिल सकती है। कई एक स्कीमों में Udyam registration से शरह सूद में भी कमी हो सकती है।
Udyam registration प्रोसेस मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन, डिजिटल और पेपरलेस होने के साथ साथ सेल्फ डिक्लेरेशन पर मबनी है। MSME के तौर पर रजिस्टर होने के लिए पैन और आधार के सिवा किसी और डॉक्यूमेंट की ज़रूरत नहीं है।
याद रहे, Udyam registration के लिए www.udyamregistration.gov.in एक वाहिद पोर्टल है और रजिस्ट्रेशन के लिए कोई फीस दरकार नहीं है। वाज़ेह रहे, एक एंटरप्राइज को दर्ज ज़ैल क्राइटेरिया की बुनियाद पर माइक्रो, स्मॉल या मीडियम दर्जे के एंटरप्राइज के तौर पर क्लासीफाई किया जाता है।
नंबर 1, माइक्रो एंटरप्राइज, जहां प्लांट एंड मशीनरी या आलात में इन्वेस्टमेंट 1 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो और टर्नओवर 5 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो। नंबर 2, स्मॉल एंटरप्राइज, एक छोटा इदारा जहां प्लांट एंड मशीनरी या आलात में इन्वेस्टमेंट 10 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो और टर्नओवर 50 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो। नंबर 3, मीडियम एंटरप्राइज, एक दरमियानी दर्जे का इदारा जहां प्लांट एंड मशीनरी या आलात में इन्वेस्टमेंट्स 50 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो और टर्नओवर 250 करोड़ रुपए से ज्यादा ना हो।
इस हवाले से स्ट्रीट वेंडर्स या छाबड़ी फरोशों के लिए ये खुशखबरी कि हुकूमत हिंद की तरफ से ताज़ा तरीन हुक्मनामे के मुताबिक अब स्ट्रीट वेंडर्स भी बहैसियत स्मॉल ट्रेडर्स Udyam registration हासिल कर सकते हैं। आपको याद दिला दें कि MSME से जुड़े रवां माली साल के रेस्पेक्टिव बेनिफिट्स हासिल करने के लिए Udyam registration की आखिरी तारीख 31 मार्च 2022 है।
आपकी जानकारी के लिए आपको ये बता दें कि ये program रेडियो के अलावा हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स जैसे कि फेसबुक, यूट्यूब और ट्विटर हफ्ते के बाकी दिनों भी आप सुन सकते हैं।
और अब आज के इनामी सवाल की बारी।
दोस्तों, 20 फरवरी के शुमारे में हमने आपसे पूछा था कि किस ऑर्गेनाइजेशन ने J&K Bank को डिजिटल फाइनेंशियल इंक्लूजन इनिशिएटिव्स में अवार्ड से नवाजा था।
आपके ऑप्शंस थे आरबीआई, सेबी या आईबीए।
इस सवाल का सही जवाब है आईबीए।
दोस्तों, इस हवाले से हमें काफ़ी सारे ईमेल मौसूल हुए और लकी ड्रॉ के जरिए हमारे आज के विनर्स हैं
कश्मीर डिवीजन से अर्जुमन, बाची दरवाजा, श्रीनगर,
जम्मू डिवीजन से अंजलि शर्मा, मॉडल टाउन गंग्याल, जम्मू
और लद्दाख से कुंजंग डोलमा, लेह।
इनाम जीतने वाले सभी दोस्तों को J&K Bank की तरफ से ये इनाम मुबारक हो।
और अब आज का इनामी सवाल।
दोस्तों, आपको बताना होगा कि J&K Bank की तरफ से जारी करदा one time settlement scheme OTS 2021 की मियाद किस तारीख तक बढ़ा दी गई है।
आपके ऑप्शंस हैं 10 मार्च 2022, 15 मार्च 2022 या 25 मार्च 2022।
आपके जवाबात हमें 2 मार्च 2022 बुधवार शाम 5 बजे तक ईमेल के जरिए पहुंच जाने चाहिए।
हमारा ईमेल आईडी है jkbankdiary@jkbmail.com।
तो अभी लेते हैं आपसे इजाजत,
अगली संडे तक।
जब तक के लिए
आपका और हमारा खुदा हाफिज नासिर।
खुदा हाफिज नासिर।
अभी आप सुन रहे थे JK Bank Diary, पेशकश corporate communications department, Jammu Kashmir bank.
यहीं इस बज़्म यारां में बहुत मिलती है आगाही।
मसाइल का तसव्वुर भी वसाइल की शनासाई।
ये मकाम हमसरी है और अदाए रहबरी।
रहबरी।
JK Bank Diary, JK Bank Diary, JK Bank Diary, JK Bank Diary.